स्वागत है आपका हमारे चैनल एक्जाम 24 पैसन आफ लर्निंग में आज अपन लोग बात करेंगे कांस्टेबल जीडी का मेडिकल डेट आ गया है देखिए इसका मेडिकल डेट आ गया मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए और जो लोग भी चैनल पे नहीं हों लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बगल की बिल आइकन को प्रेस कर दें ताकि यह रेक नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा है ऐसे नीचे यहाँ पे सब्सक्राइब का ऐसे बटम दिया एलाल कलर का उसको दबा दीजिए ताक अब मेडिकल की डेट आने वाली है मेडिकल कब से होगा इस वीडियो में यही चर्जा करेंगे तो आप लोग वीडियो को पूरा लाश्ट तक देखिए और चैनल पे नहीं हों जो लोग भी सब्सक्राइब कर लें बगल की बेल आइकन को दबाके चलिए हम लोग बात करते फिजट के बारे में देखिए का स्टेबल जीडी का रिजट जो है दो मैदे पहले ही घोषित हो गया है और इसका फैसकल भी पूरा कर दीया गया है अब इसकी बारी है नेक्स्ट यो जू राउन्ड है वह मेडिकल का मेडिकल अब होग इसका मैं मेडिकल क Community Day जो है आपका दिसंबर में है medical जो है दिसंबर में आपका होगा Sscgd का medical जो है Verearte मन्त में होगा अभी एक newspaper में आये था इसको मैं देख कि बता रहाँ कि ये December में अपका जो है medical जाएगा ओके प्रेंट्स और मैं बात कर लों कि क्या क्या document आपको ले जाने रहेंगे medical के दोरान आपका document verification भी होता है तो आप लोग ये document जरूर ले जाईएगा क्योंकि ये document नहीं रहेंगे तो आप लोग डिस्क्वालिफाई हो सकते हैं चलिए हम लोग बात कर लेते हैं document के बारे में देखिए पहला document जो है compulsory हो है आपका अधार कार्ड आपके पास अधार कार्ड अवस्थ होना चाहिए अधार कार्ड जो है एक unique ID है इस ID हर जगे मानने होती है तो आप लोग एक अधार कार्ड ले लीजीगा देखिए इसका जो है sample यह है अधार कार्ड और next बात कर लेते हैं हम लोग next जो है आप लोग जाति परमाड पत्र लीजीएगा कास्ट सर्ट्फिकेट जीस है कास्ट सर्ट्फिकेट करते हैं वह भी आप लोग एक compulsory है और इसका देखिए आप लोग central government का जो है आप लोग बनवाईएगा central government का कास्ट सर्ट्फिकेट आपका मानने होता है जो भी OBC, SC, ST के candidate है उन लोगों से मैं फिर दोबारा कहना चाता हूँ क्योंकि आपको जो है आप state level के ले जाएंगे तो वहाँ पे बिल्कुल मानने नहीं होता state level की कास्ट सर्ट्फिकेट बिल्कुल मानने नहीं होती है आपको general में जो है कर दिया जाएगा अगर जो आप अपने state की कास्ट सर्ट्फिकेट ले गए तो आपको यह जरूरी है यह देखिए इसका प्रोफार्मा यहाँ पे है यह देखिए मैं आपको image में दिखा रहा हूँ इस प्रोफार्मा से आप लोग तयार करवा लीजिए ऐसे ही इसका sample है इस sample आप लोग एक बार दोबारा देख लीजिए क्योंकि वहाँ पे आप लोगों को central की कास्ट सर्ट्फिकेट मांगी जाती है तो आप लोग यह देख लीजिए और इसी हिसाब से आप लोग जो है अपने महा से बनवाईएगा कास्ट सर्ट्फिकेट जो है central government की next बात कर लेते हैं हम लोग domicile certificate आपका जो है निवास प्रमाड पत्र भी आपका मांगा जाता है आपको पता होगा कि निवास प्रमाड पत्र भी जरूरी है आप लोग निवास प्रमाड पत्र बनवाली जीएगा अपने कचारी से या तहसिल से देखिए हर इस्टेट का अलग होता है प्रोफार्मा हर इस्टेट का जो है अलग तो यह देखिए मैं आपको दिल्ली का दिखा रहा हूँ यह दिल्ली का है ऐसे जो है डेमेसिल सेर्टिफिकेट वहाँ पर मन होता है ऐसा तो आप लोग जिसी स्टेट से भी हों वहाँ से आप लोग डेमेसिल सेर्टिफिकेट बनवा लिजेगा और चाहे जिसी स्टेट से हों लेकिन सेर्टिफिकेट जो है कास्ट सेर्टिफिकेट आप लोग सेंट्रल गवर्मेंट की बनवाईएगा अगर जो आप OBC, SC और ST से बिलॉंग करते हैं ओके फ्रेंट्स नेक्स्ट बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो है अप लोग की मार्क सीट लगती है मार्क सीट का देखिए अप इंटरमेडियेट की मार्क सीट और हाई स्कूल की मार्क सीट देखिए आप लोग ऐसे यूपी की है हाई स्कूल की मार्क सीट यूपी गवर्मेंट की है तो आप जिस भी इस्टेट से हैं वहां की गवर्मेंट की मार्क सीट अलग अलग होती है त intermediate का या high school का और अगर जो आगे भी मांग गया हो जो भी graduation का तो आप लोग डाकुमेंट ले जाएगा जरूर ओके प्रेंट्स और सबसे जरूरी बात आप लोग जो है cast certificate मैंने यहाँ पर है जो cast certificate यह आप लोग central level की ले जाएगा क्योंकि यह central level की ना होने की काराड़ आपको जो है general में कर दिया जाएगा जो भी आरच्छड के मतलब OBC और ST candidate जो भी है इनको जो है आरच्छड चाहिए तो आप लोग central government की जो है ले जाएगा कास्ट certificate ओके फ्रेंट्स आज की वीडियो में यही बताना था